जब हर पात्र परिवार के पास आईश्मान योजना का काड़ होगा जब हर गरीब के पास बिमा सुरक्षा कवच होगा कि अब हमें योजनाओं के हर लाभारति तक तो दुस्तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे इस रमकार जिन्होंने अपलाई किया है उनके एकाउंट में हजार रुपिय की पहली किस्त कब आने वाले हैं कोईकि कल है 15 जनवरी आप लोगोंने काफी सारे ऐसे निउस सुने हैंगे जिसमें बताया गया होगा 15 जनवरी को गौर्मेन की तरब से जिन लोगों को इस रमकार ने अपलाई किया है उनके एकाउंट पे पहली किस्त भेज दिया जाएंगे जिन लोगोंने इस रमकार के लिए अपलाई किया है काफी लोग ऐसे हैं जिनके एकाउंट में 1000 रुपे के पहली किस्त आ भी चुका है और काफी लोग ऐसे हैं जिनके एकाउंट में अभी तक नहीं आया है तो इसके बारे में एक latest अपडेट आया है आज हम इसी के बारे में जानेंगे लेकिन आगे बढ़ने स्पहले भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले अभी तक इस रमकार्ड के लिए 22 करोर लोगों ने अपलाई कर चुके हैं और गृर्वेंड का टार्गेट है 38 करोर लोग और जिन्होंने 31 दिसंबर से पहले इस रमकार्ड के लिए अपलाई कर दिये हैं उनके एकाौंट में गृर्वेंड की तरफ से 500 रुपे की दो किस्त यानि की 1000 रुपे पहली किस्त उनके एकाउंट में आने वाले हैं काफी लोग ऐसे स्रमिक कार है काफी लोग ऐसे हैं जिनके एकाउंट में अभी तक पहली किस्त नहीं आये हैं इस लाश्ट डेट की बात क्या जाए तो 15 जनवर यानि कि कल के डेट में उनके एकाउंट में 1000,000 रुपे की पहली किस्त आ जाएंगे जिनके एकाउंट में अभी तक पहली किस्त नहीं आए हैं। इस रमकार की पहली किस्त नहीं भेजे जाएंगे। आप लोग को कल तक के लिए वेट करना है और आप लोग के एकाउंट में 1000,000 रुपे की पहली किस्त आ जाएंगे। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं के तो लाइक किजिए चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब किज तो दोस्तों मिलते हैं किसी और डेक्स वीडियो में।